Hi everyone, welcome to JR Talks YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों वंस अगेन आपका स्वागत है हमारे JR Talks पे। और जैसा कि आप जानते हो पिछले तीन चार दिनों से, तीन चार दिनों से हम वीडियोस नहीं बना पा रहे थे JR Talks पे, क्योंकि उसके पीछे दो रीज़न है। एक तो हम आ, बाकी जो बोर्ड एग्जाम चल रहे हैं उसमें भी थोड़ा बिजी है, लेकिन उससे बड़ा एक रीज़न ये है कि मेरी फैमिली में मेरे मम्मी पापा का तबियत काफ़ी खराब है और ये मैंने लाइव में भी कई बार आपको बताया हुआ है, ठीक है। तो टाइम मुझे ज़्यादा घर पर देना पड़ता है, मैं बहुत कम समय अपने स्टूडियो में यानी कि ऑफिस में आ पाता हूँ ताकि मैं वीडियो बना पाऊँ। लेकिन कोई बात नहीं, जैसा कि आप जानते हो कि चीज़ों की कमी है नहीं, सब चीज़ अवेलेबल है, पूरा सिलेबस हमने कंप्लीट कर रखा है, तो आप लोग बस अपनी तरफ से पढ़ाई करते रहो। एग्जाम्स का टाइम है तो self study is more important, जितना कंटेंट्स अवेलेबल है उसको देखो, पढ़ाई करो और जितना हो सके अच्छे मार्क्स लाओ। लेकिन अब समय आ गया, जैसे कि आप जानते हो एग्जाम्स काफ़ी नज़दीक है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको एक थोड़ा सा मोटिवेशन की जरूरत है तो मोटिवेट किया जाए। जैसे कि आप जानते हैं कि दसवीं और बारहवीं का तो बोर्ड एग्जाम चल रहा है, बारहवीं का ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है। जब तक ये वीडियो बन रहा है एक या दो दिन के बाद बारहवीं का बोर्ड एग्जाम खत्म हो जाएगा। दसवीं का चल रहा है, लगभग तीन पेपर हो चुके हैं, लेकिन ठीक है ना, दो पेपर हो गए, तीसरा चलेगा। लेकिन मैं एक चीज बता दूं कि जो हमारे बाकी स्टूडेंट है, जो हमारे चैनल JR Tutorials पे है, सातवीं के, आठवीं के, नौवीं के, ग्यारहवीं के और सिक्स स्टैंडर्ड के भी है, तो उनको यार लग रहा होगा कि यार अभी आपका लोग का एग्जाम चल रहा है तो हम किस प्रकार से पढ़ाई करें और रिवीजन कैसे करें, और थोड़ा सा जो आपके मन में टेंशन होगा ना उसको कैसे मैनेज करें। तो टेंशन मत लो, ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसमें आपका सभी चीज मैनेज हो जाएगा, टेंशन भी थोड़ा कम हो जाएगा, थोड़ा मोटिवेशन भी आ जाएगा, थोड़ा ताकत और हिम्मत दोनों ही आ जाएगी। चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे, लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगेन एक और चीज है कि अभी समय क्रिटिकल है, तो आपके मन में कोई भी डाउट है, आप तुरंत पूछना चाहते हो तो मुझे Instagram पे फॉलो करके जरूर से डीएम कर सकते हो या फिर टैग कर सकते हो, मैं जल्दी जवाब दे दूंगा। टेलीग्राम पे ज्वाइन होना जरूरी है, अगर आप स्टूडेंट हो तो टेलीग्राम पे सर्च करोगे JR Tutorials, जिस पे लगभग 37,000 सब्सक्राइबर्स होंगे, वो हमारा ओरिजिनल चैनल होगा। बाकी लोग, बहुत सारे लोग JR Tutorial के नाम पे फेक चैनल चलाते हैं टेलीग्राम के ऊपर, तो वो उसको आप रिपोर्ट कर सकते हो। लेकिन टेलीग्राम पे JR Tutorials नाम का, जिस पे 37,000 सब्सक्राइबर है, वो हमारा ओरिजिनल चैनल है फिलहाल में। इस टाइम पे 37,000 है, तो आप सर्च करो आपको मिल जाएगा। एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया तो कर लेना, कंटेंट्स आ रहे हैं वहां पे, जरूर से सपोर्ट करना। Keep studying, keep watching, all the very best. चलिए शुरुआत करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है आपको, अगर आप कोई भी स्टूडेंट हो, सातवीं आठवीं नौवीं के हो, छठवीं के हो, ग्यारहवीं के हो, सबसे पहला काम तो ये करना है कि आपके जितने भी चैप्टर्स आपको आने वाले हैं, आप अपने स्कूल वाले से एग्जाम टाइम टेबल प्लस आपका जो सिलेबस है वो पूछ लो, और उसके अकॉर्डिंगली आपको क्या करना है, आपका सिलेबस जो है सबसे पहले कंप्लीट करके रख देना है, क्योंकि सिलेबस कंप्लीट करना is very important. बहुत सारे बच्चों को क्या होता है ना कि समझ लो लास्ट में छह चैप्टर आने वाले, लास्ट में सात चैप्टर आने वाले हैं। ग्यारहवीं के बच्चों को तो ज्यादा आ जाता है, कभी कभी ऐसा होता है कि पूरा सिलेबस ही आ जाता है, उसमें से दो चार चैप्टर जो पहले आ चुका है उसको स्किप किया जाता है, बाकी सब आ जाता है। तो difficult for eleventh standard, but for six standard, seventh and ninth standard, eighth standard student it is very much practically easy to complete the syllabus. All the videos are made by us on JR Tutorial. JR Tutorial पे हमने हर चीज कंप्लीट करके रखा है, हर सब्जेक्ट डाल के रखा है, तो आप वहां से वीडियोस देख सकते हो, पढ़ाई कर सकते हो। तो जैसे मैंने बोला कि watch our videos and clear your concept, जितना भी कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हो वहां पे आपको मिल जाएंगे। There are so many और contents available in the YouTube, आप वहां से भी फॉलो कर सकते हो। लेकिन हमने पूरा सिस्टमैटिक तरीके से पढ़ा रखा है, तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो जाएगा। तो पढ़ाई करते रहो, बस मैं इतना बोलना चाहूंगा। ये हो गया सबसे पहली बात। तो जब आप कंप्लीट सिलेबस कर लोगे अपना, कि आपको पता है कि यार साइंस में दस चैप्टर आने वाले हैं, आपने दस का दस चैप्टर पढ़ लिया, ठीक है ना, अब पढ़ने के बाद क्या होता है ना कि दो तरीके से पढ़ाई होता है। एक तो जब पढ़ाई करने बैठोगे तो साथ में कंसेप्ट भी क्लियर करना होता है, क्योंकि कुछ चीज़ ऐसी होती है जो सिर्फ याद करोगे, जो सिर्फ रट्टा मारोगे ना और एग्जाम में लिखने जाओगे तो भूल जाओगे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें का आंसर हमें याद ही नहीं आता है। तो उसके लिए उसको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि न्यूटन लॉ ऑफ मोशन क्या होता है, first law, second law, third law क्या होता है, समझ में आ रहा है, ठीक है। साउंड क्या होता है, ठीक है, कौन कौन से टाइप के साउंड होते हैं, कैसे ट्रैवल करता है साउंड, ये सब चीज़ का कॉन्सेप्ट अगर आपको पता है तो आप डेफिनेटली आप आंसर कर सकते हो। अगर वो क्वेश्चन उस तरीके से पूछा जा रहा है तो आप आराम से आंसर कर पाओगे, कोई परेशानी नहीं होती आंसर करने में, क्योंकि you know the concept in your mind. अगर आपका माइंड में आपका कॉन्सेप्ट चल रहा है उस चैप्टर के ऊपर, उस टॉपिक के ऊपर, उस क्वेश्चन के जो भी आंसर पूछेगा, उसके क्वेश्चन पूछेगा, उसका कॉन्सेप्ट आपको पता है तो उसका आप आंसर बना के लिख सकते हो, तो आपको मार्क्स मिलेगा। ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा, आराम से मार्क्स मिलता है। तो कॉन्सेप्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब ये सब कर लोगे तो एक प्रॉपर तरीके से अपना एक शेड्यूल बना लेना, ठीक है। मतलब, अ, जब पढ़ाई करने बैठोगे ऑब्वियसली तो शेड्यूल बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको समझ में नहीं आता कि हम कितना पढ़े। मैं आपको बार-बार बोलता हूँ कि श-, अ, स्ट्रैटेजी जो होता है, जो स्टडी शेड्यूल जो होता है वो बनाना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। क्यों इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि अगर आप ये स्टडी स्ट्रैटेजी बनाते हो, ये शेड्यूल बनाते हो और उसके अकॉर्डिंगली कंसिस्टेंसी मेहनत करते हो तो डेफिनेटली आपको हर चीज़ ईजी लगने लगता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आज मेरा टारगेट है छः घंटा, आपने छः घंटा पढ़ लिया तो आपको बहुत सुकून मिलेगा कि आज मेरा टारगेट कंप्लीट हुआ। फिर अगले दिन छः घंटा टारगेट है, छः घंटा कंप्लीट किया, जो पढ़ने का टारगेट है वो कंप्लीट किया। तो ऐसे लगातार पाँच आठ दिन कर लोगे ना तो आपके अंदर एक नेक्स्ट लेवल का कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाएगा। और लगभग छह से सात घंटा डेली कंसिस्टेंसी के साथ अगर आप पढ़ रहे हो तो समझ लो कितना ज्यादा आप पढ़ रहे हो और कितना ज्यादा आप आगे बढ़ जाओगे, सिलेबस कंप्लीट कर पाओगे। समझ में आ रहा है? तो ये चीजें आप लोग के लिए बहुत ज्यादा मायने रखती है दोस्तों। तो please make a schedule and उसको अकॉर्डिंगली फॉलो करो जितना भी कम समय बचा है। I know there are so many student जिनके एग्जाम्स चालू हो गए, सातवीं आठवीं नौवीं हो या फिर ग्यारहवीं हो, क्योंकि मैंने देखा है कुछ ब-, कुछ स्टूडेंट मुझे कमेंट कर रहे थे कि सर हमारे स्कूल में ना इतना जल्दी एग्जाम शुरू किया, ठीक है ना, कि यार मैं बोल ही नहीं सकता कि मतलब जब बारहवीं का एग्जाम खत्म हो रहा रहेगा तो ग्यारहवीं का भी एग्जाम खत्म हो जाएगा। मतलब यार ये तो बहुत गलत चीज़ है पहली बात तो, कि स्कूल वाले जानबूझ के ये करते हैं ताकि वैकेशंस जो है ना वो उसमें ट्वेल्थ का पढ़ा सके। तो इलेवंथ के बच्चे खासकर मुझे एक दो बच्चे जो मेरे से कनेक्टेड है, जो मुझसे बातें करते हैं ना, मुझे Instagram पे बातें करते हैं, तो मुझे बोला कि सर देखो ना ये क्या कर रहे हैं लोग स्कूल वाले। तो यार मेरे को भी बुरा लगा कि देखो मैं एक ही चीज़ बोल सकता हूँ आपके लिए कि हमने कॉन्टेंट तो डाल रखा है JR Tutorials पे, और जे आर कॉलेज जो चैनल है उसके ऊपर रिविजन भी स्टार्ट हो जाएगा, टेंशन मत लेना। लेकिन अब फिलहाल में जो चीज़ें हैं, अगर आपका अभी तक एग्जाम खत्म हो गया होगा या फिर चल रहा होगा ना, तो अभी फिलहाल में तो आप एक ही काम कर सकते हो, जो वीडियो हमने ऑलरेडी बना के रखा है JR Tutorials पे, उससे पढ़ाई कर सकते हो और खुद का सेल्फ स्टडी कर सकते हो। बहुत इंपॉर्टेंट है, वो जरूर से कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे revise at least two to three times. लोग रिवाइज नहीं करते हैं, डायरेक्ट चले जाते हैं एग्जाम में, जो भी पढ़ लिया चैप्टर पढ़ लिया, चल मुझे आ गया अभी, अब मैं जाता हूँ एग्जाम में आंसर लिख लूंगा, लेकिन याद ही नहीं आता है। तो जैसे मैंने बोला कि Revision is very important. अगर आप Revision नहीं करते हो तो यार बहुत सारी चीज़ का जो मतलब होता है, जो आपने पढ़ा होता है, वो याद ही नहीं आता है। तो Revision is very important. अगर आप कर लोगे ये चीज़ तो आपको बहुत ज़्यादा ईजी लगेगा। तो जितना भी हो सके आपका सिलेबस जो भी है आपने कंप्लीट किया है, वो सिलेबस का वो चैप्टर उठाओ, ये चैप्टर मैंने पढ़ लिया है ना तो ठीक है मैं कोशिश करता हूँ, मैं बोल पा रहा हूँ कि बिना देखे सेल्फ स्टडी कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा हूँ, मतलब आपको वापस से पढ़ना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप रिवाइज करोगे तो आपको खुद आइडिया लगेगा कि क्या पढ़ लिया है मैंने, क्या मुझे आता है और कहाँ पे अटक रहा हूं मैं, किस टॉपिक पे अटक रहा हूं, किस क्वेश्चन पे अटक रहा हूं, तो वो आपको खुद रियलाइज होगा, तो वापस से आप रिवाइज कर पाओगे, उसको पढ़ सकोगे। तो इस प्रकार से दो से तीन बार तो आपको रिवाइज करना है। नेक्स्ट, लर्न एंड राइट। जब भी आप पढ़ाई करने बैठते हो, खासकर रिवीजन करने बैठते हो, तो learn and write technique is very important. जब आप रिवाइज कर रहे हो तो कुछ चीज आपको याद आ रहा है तो उसको फटाफट अपने रफ लैंग्वेज में लिखो। मैथ्स का एग्जांपल है, मैथ्स का एग्जांपल सॉल्व करने की कोशिश करो। बच्चे क्या करते हैं, जैसे मैथ्स का एग्जांपल है, अब इसमें से बहुत सारे स्टेप्स लिखे हुए हैं, वो स्टेप्स को याद करते हैं, हाँ x square plus two x plus b is equal to zero, okay okay. याद क्यों कर रहे हो भैया, वही आएगा क्या, जरूरी थोड़ी वही क्वेश्चन आ जाए, कुछ अलग क्वेश्चन पूछ दिया, एक्स की जगह पे वाई पूछ दिया, थ्री के जगह पे फाइव पूछ दिया, तो आप तो अटक जाओगे, क्योंकि आपने तो रट्टा मारा है। तो मैथ्स में कभी रट्टा नहीं मारने का, मैथ्स में स्टेप और कॉन्सेप्ट समझ के जाने का, और उससे क्या करना पड़ेगा आपको, प्रैक्टिस खुद से करना पड़ेगा। तो अगर आप प्रैक्टिस खुद से करोगे जितना ज्यादा, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो लर्न एंड राइट टेक्निक इसके लिए इंपॉर्टेंट है, और प्रैक्टिस सैंपल पेपर ऑल्सो, जितना हो सके मार्केट में सैंपल पेपर मिल जाएंगे, ऑनलाइन आपको मिल जाएगा, ठीक है, ये सभी जगह फ्री में मिल जाते हैं यार, कहीं से भी उठा लो, उसको उठाओ। अपने बुक में भी प्रैक्टिस सेट होते हैं, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस होते हैं, या फिर आपके एक्सरसाइज जो कॉन्सेप्ट सॉल्यूशन जो हमने कराया वहां से आप देख सकते हो। ऐसे कई सारी चीजें अवेलेबल है, तो आप वहां से उठाओ और उसको प्रैक्टिस करो, बस यही खेल है ना यार। तो जितना हो सके प्रैक्टिस करो। अगर आप ये सब चीज प्रैक्टिस कर लोगे, मेहनत कर लोगे, थोड़ा सा मेहनत है, तो आपका जो मन चाहा परसेंटेज है, जो आप स्कोर करना चाहते हो, हमेशा से आप जो इमेजिन करते हो कि यार मुझे इतने परसेंटेज आने चाहिए, ये आप आराम से स्कोर कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं होती यार। जो 99% निकालता है वो भी एक इंसान होता है, और जो फेल होता है वो भी एक इंसान होता है। बस फर्क इतना होता है कि 99 वाले ने बहुत सीरियसली पढ़ाई की है, मेहनत किया है और रात दिन एक करके पढ़ाई की है, लेकिन जो फेलियर है ना 35 36% भी अगर ला रहा होगा ना, तो उसने कुछ नहीं किया, सिर्फ आराम किया। तो फर्क आपके सामने है, आपको क्या बनना है और कितने निकालने हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, उस हिसाब से मेहनत करना, हर चीज मुमकिन है, पॉसिबल है, ठीक है। तो चलो मेरी तरफ से all the very best to all my बच्चा लोग, बस अच्छे से पढ़ाई करो। साल भर हमने आपके लिए पढ़ा दिया, मेहनत कर लिया, अब आपकी बारी है, आपको सेल्फ स्टडी करना है, पढ़ाई करते रहना है, मेहनत करना है और रिजल्ट अच्छा लेके आना है, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। All the very best to all my students. ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना। मुझे लगता है ये वीडियो देखने के बाद थोड़ा तो एनर्जी और मोटिवेशन आपके अंदर आया होगा, तो जरूर से आप अच्छे मार्क्स निकालोगे, बिल्कुल चिंता मत करना, स्ट्रेस मत लेना, एग्जाम है, रिलैक्स हो जाओ, बहुत सारी चीजें हैं अभी लाइफ में तो करनी बाकी है, आराम से रिलैक्स हो जाओ, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। समझ में आ गया? तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और अगर पहली बार आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे फिर एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.